गुद मॉर्निंग स्टुटेंट्स, विल्कम तो क्लास सेवेंथ एंड हेर इस सोशल साइंस टीचर, अगें विल बैक बायार सेम चैप्टर ताट इस एक्वैलिटी और आज का हमारा टॉपिक है एक्वैलिटी और किस तरह से एक परसनल इंडिविज्वल एक व्यक्ति ने अपनी कास्ट इस्क्रिमिशन को लेकर दो एक्वैलिटी यहां शेयर किये हुएं तो अग्वैलिटी और क्लास में कि क्लास इस्क्रिमिशन से काफी सारी जो प्रॉब्लम से वो क्रेट हो जाती हैं जैसे डिप्राइवेशन, मैंटल ब्लॉक, हुमिलेशन, इंफिरिटी कॉंप्लेक्स, अस्केपिजम, लो सेल्फ स्टीम, लैक ओफ कॉन्फिदेंस, पूर प्राइवेशन, इंगर, डिस्सटीम, यह मैंने आपको अपनी वीडियो में तो आज हम बात करते हैं कितने टाइप की अंटचबीटी होती है और वो किस तरह से लोग प्राक्टस करते हैं तो 1999 में एक जर्रलिस्ट है, उनका नाम है पी सायनात उन्होंने एक सीरीज लिखी है न्यूस की, जिसमें उन्होंने अपने बहुत सारे एक्सपिरियेंस जो उन्होंने स्टडी की होंगे उनके बारे में डिटेल लिखी हुए कि किस तरह से लोग जो है वो अन्टचिबिलिटी और कास्ट सिस्टम को प्राक्टस करते हैं आज भी, आज मतलब जब यह चीज मेंशन कर दी गई है कंस्टिशन में कि कोई भी इस टाइप की प्राक्टस नहीं कर सकता और यह एक पनिशिबल क्राइम है, स्टिल जो लोग गाओं में रहते हैं या अर्बन एरिया में रहते हैं या इविन शेहरों में भी, वहाँ पर लोग आज भी इस प्राक्टस को जाता है, जैसे कि एटी स्टॉल, कप सार कीप सेपरेटली फॉर दलित अन आदर्स, जो चाहे की स्टॉल होते हैं वहाँ पर जनरल लोगों के लिए अलग कप होते हैं और जो शेडूल कास्ट होते हैं, उनके कप अलग रखे जाते हैं, फिर बार्बर रिफ्यूस टूस जो लोग जो शेडूल कास्ट के बच्चे जो स्कूल में पढ़ते हैं, उनको अलग से बिठाया जाता है कि बिकॉस दलित तो इस तरह से टॉर्चर किया जाता है, दलित ग्रूम वर नौट अलाओ टॉर्स इंद वेडिंग पोसेश्शन, जो हम लोग पार्टी शादियां करते हैं, तो हमें देखते होंगे आप बच्चों ने आपने देखा भी होगा कि जो हमारा गुरूम है दुलह है वो गोडी पर बैठ कर आता है अपना फंक्शन पार्टी करने के लिए तो सेम इसी तरह से शेडूल कास्ट लोग जो है उनको ये कस्टम करने के लिए मना था कुछ गाओं में कि बही आर नॉट सपोस्ट तो राइड ओना होर्स इन देर वैडिंग प्रोसेशन देन दीज एग्जामपल्स आर वेरियस टाइप अफ डिस्क्रिमिशन इसके इलावा भी बहुत टाइप का डिस्क्रिमिशन है जो हमारी सुसाइटी में प्रिवेल है जै सारे सोशल रिफॉर्मर लोगों का जो ध्यान है वो अटेंशन है वो उनके जो रिपोर्ट है उस पर गई और लोगों को रिलाइज हुआ कि आज भी लोग जो है वो अन्टच अबिलिटी जो है वो प्रैक्टिस करते हैं तो गॉर्मेंट ने भी बहुत सारे स्टेप्स लि कि प्रोविजन है कि अजिए वो प्रोविजन वान्ट ने विपाट लोगों की इंपलिप्मेंट के लिए वन नमबर वन कि रिविज रिजर्वेशन इन गॉर्मेंट जॉब्स ने इन लोगों को रिजर्वेशन दी गई है 15% for scheduled caste और 7.5% for scheduled tribes प्लस 27% for other backward classes तो ये गॉर्मेंट के द्वारा लिया हुआ स्टेप है जो की जो लोग discriminate होते हैं या जो लोग scheduled caste में या lower caste में आते हैं उनकी अप्लिप्मेंट के लिए second step क्या लिया है हमारी गॉर्मेंट ने के they reserve seat in लोगसभा जो हमारी पार्लेमेंट है जिसमें लोगसभा एक हाउस है उसमें भी हमारी गॉर्मेंट ने इस category के लिए seat reserve की हुई है और education reservation reservation third है हमारा reservation of seat in education institution means कुछ seats को भी reserve किया हुए education institution में specially in seat seats जो seat है education institution में उन पर केवल SC और ST candidate को ही जो है वो admission मिलता है then fourth provision of grant and scholarship to economically weaker section of Indian society के बहुत सारे ऐसे scheme government ने launch की हुए जिसके अंदर weaker section को और scheduled caste और scheduled tribes को जो है वो scholarship provide की जाती है ताकि वो अपनी development कर सके next fifth है launching to vocational training in the tribal people areas मतलब वहाँ जो tribal area है जहाँ आदिवासी लोग रहते हैं वहाँ पर हमारी government में बहुत सारे institution खोले हैं ताकि उन institution से vocational training लेकर जो छोटे छोटे रोजगार लोग कर सकते हैं वहाँ पर vocational training लेकर tribal लोगों को जो है वो expert बनाया जाता है उनको सिखाया जाता है ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो लोग भी आगे चलकर mainstream में मर्ज हो जाएं तो क्लास आज हम इस वीडियो में इतना ही करेंगे और कंटीनु करेंगे नेक्स टॉपिक इन मैं नेक्स वीडियो तिल देन कर दो